श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं चिराग दारूवाला। आज हम बात करेंगे कि आज का दिन यानी कि 25 दिसंबर 2023 का यह दिन आप सभी के लिए कैसा रहेगा। शुरुआत करते हैं मेष राशि से। गणेश जी कहते हैं कि आज का दिन आपके लिए प्रगति का दिन होगा, क्योंकि आपको विदेश यात्रा पर भी जाना पड़ सकता है, विदेश यात्रा के लिए विचार भी करना पड़ सकता है या कोई भी यात्रा आपके लिए आज के दिन लाभदायक रहेगी। आज आप अपनी रोजमर्रा की जरूरतों को पूरा करने के लिए कुछ पैसे भी खर्च करेंगे, लेकिन आपको इस बात पर ध्यान रहेगा कि आप इसे अपनी आमदनी को ध्यान में रखकर ही खर्च करें तो बेहतर होगा। प्रेम जीवन में रह रहे लोगों ने अब तक जीवन साथी को अपने परिवार वालों से नहीं मिलवाया है तो आज का दिन बहुत ही बेहतरीन है मिलवाने के लिए। धन संबंधित मामलों के लिए दिन अच्छा रहेगा। वृषभ राशि, गणेश जी कहते हैं कि धन संबंधित मामलों में आज का दिन अच्छा है। राजनीति में आपके संपर्क क्षेत्रों का विस्तार होगा और आपको कुछ नए अवसर मिलने के भी संकेत दिख रहे हैं। निवेश करना चाहते हैं, आज का दिन बेहतरीन है। दोपहर के बाद कोई भी प्रकार का निवेश करते हैं तो जरूर से अच्छा लाभ मिलेगा। आप आज अपने पार्टनर्स को सरप्राइज दे सकते हैं। दोस्तों के साथ घूमने जाने का, कोई तीर्थ स्थल पर जाने का विचार कर रहे हैं तो उसके लिए भी आज का दिन बेहतरीन होगा। मानसिक शांति का अनुभव होगा। मिथुन राशि, गणेश जी कहते हैं कि गुस्से में आकर आपको किसी से गलत बोलने से बचना होगा। क्रोध में आकर किसी को भी गलत बोलने से भी बचना होगा। आर्थिक स्थिति में सुधार होने से आप कोई नया काम भी कर सकते हैं। यदि परिवार में कोई सदस्य विवाह योग्य है तो आज उसके लिए बेहतर अवसर आ सकते हैं, लेकिन सामाजिक क्षेत्र में काम करने वाले लोगों को सावधान रहना होगा और किसी पर भी सोच समझकर भरोसा करना होगा, वरना गलती हो सकती है, नुकसान हो सकता है। कर्क राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज का दिन आपके लिए सामान्य रहेगा। यदि परिवार में कोई कलह उत्पन्न होती है तो दोनों पक्षों को सुनने के बाद ही कोई निर्णय लेना आपके लिए बेहतर होगा। आपका कोई रिश्तेदार आपसे मदद भी मांग सकता है। विद्यार्थी अपनी कोई भी समस्या अपने तक ही सीमित ना रखें, बेहतर होगा कि उसे अपने पिता से साझा करें। कार्य क्षेत्र में आपको कोई ऐसा काम सौंपा जाएगा जिससे आपको काफी मेहनत करनी पड़े और उसे समय पर पूरा करना भी होगा।
सिंह राशि, गणेश जी कहते हैं कि आपको किसी भी चुनौती का साहस के साथ सामना करना होगा, चाहे वो घर पर हो या व्यवसाय में हो। अगर आपका जमीन की खरीद से कोई मामला जुड़ा हुआ है तो सावधानी से ही उसे अंतिम रूप देना आपके लिए बेहतर होगा। पारिवारिक जिम्मेदारियां आप अच्छी तरह से निभाएंगे। मनमुटाव चल रहा है वैवाहिक जीवन में तो वो दूर होगा। आप अपने पार्टनर से अपने मन की बात भी कर सकते हैं। आज का दिन बेहतरीन रहेगा। कन्या राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज का दिन आपके लिए कोई शुभ समाचार लेकर आ सकता है। कुछ अचानक आपके जीवन में हो सकता है। समय पर सभी सब प्रोजेक्ट पूर्ण होंगे। आप यह समझ लीजिए कि यदि आपका कोई संपत्ति संबंधी विवाद लंबे समय से चल रहा है तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। बिजनेस में रुका हुआ पैसा भी आपको वापस मिल सकता है। अगर आप नई नौकरी की तलाश में हैं तो वह आपको मिल सकती है। तुला राशि, गणेश जी कहते हैं कि पारिवारिक जीवन बिता रहे लोगों के लिए आज का दिन खुशी भरा रहेगा, क्योंकि वे अपने जीवन साथी की प्रगति देखकर खुश होंगे और उनके लिए किसी पार्टी का आयोजन भी कर सकते हैं। बिजनेस करने वाले लोगों को अपने पार्टनर के साथ किसी भी विवाद को समझदारी से निपटाना होगा, अन्यथा यह उनके बिजनेस के लिए हानिकारक हो सकता है। आपको कोई भी काम करते समय अपने मन में नकारात्मक विचार नहीं रखने हैं, अन्यथा आपका काम बिगड़ सकता है। वृश्चिक राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज आप अपनी मेहनत से अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में सफल होंगे, लेकिन नौकरी से जुड़ी कोई नई सूचना भी आपको सुनने को मिल सकती है। बिजनेस करने वाले लोग अगर किसी बैंक से लोन लेना चाहेंगे तो उन्हें वह आसानी से मिल जाएगा। आपको अपने ससुराल वालों से वाद विवाद का सामना करना भी पड़ सकता है। निवेश कर रहे हैं, एक्सपर्ट्स की सलाह लेकर करें, अन्यथा नुकसान हो सकता है। धनु राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज आप सतर्क महसूस करेंगे और हर कार्य को जल्दबाजी में करने के लिए तैयार रहेंगे, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है। यदि आप ऐसा करते हैं तो आप कुछ गलत कर सकते हैं। जो लोग बैंकिंग सेक्टर के साथ जुड़े हैं, मेहनत करनी होगी। अधिकारियों का दिल जीतने में आप सफल रहेंगे और उसके बाद कोई अच्छी खबर भी सुनने को मिल सकती है। कोई डिसीजन आप नहीं ले पा रहे थे तो आज के दिन लीजिए। आज के दिन लिया हुआ डिसीजन आने वाले समय में आपको एक अलग लेवल पर पहुंचाएगा।
मकर राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज आप ऊर्जावान महसूस करेंगे। विद्यार्थियों का पढ़ाई में खूब मन लगेगा, लेकिन व्यवसायिक क्षेत्र में कुछ विपरीत परिस्थितियां उत्पन्न हो सकती है जिससे आप चिंतित रहेंगे और किसी काम में मन नहीं भी लगे। आपको अपनी संतान की ओर से कोई समाचार सुनने का मौका भी मिल सकता है, जो न केवल आपका बल्कि आपके पूरे परिवार का भी नाम रोशन करेगा। व्यवसाय के क्षेत्र में आप कुछ बदलाव करने का प्रयास करेंगे जिसमें आप सफल भी होंगे। कुंभ राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज का दिन रोजगार की तलाश कर रहे लोगों के लिए शुभ समाचार लेकर आएगा, क्योंकि उन्हें नई नौकरी मिल सकती है, नौकरी में प्रमोशन मिल सकता है। नया व्यापार शुरू करने का विचार कर रहे हैं तो उसके लिए भी आज का दिन बेहतरीन है। नई नई आर्थिक योजनाएं भी आप बना सकते हैं। अगर व्यापार को बढ़ाने का विचार कर रहे हैं तो आज के दिन उसकी शुरुआत करिए, जरूर से आपको लाभ होगा। यदि आपकी माता को कोई स्वास्थ्य संबंधित परेशानी है तो आज उनकी तकलीफ बढ़ सकती है, इसलिए का, का, आपको सावधानी रखने की जरूरत है। मीन राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज का दिन आपके लिए प्रसन्नतापूर्वक रहेगा। आप अपने कार्य क्षेत्र और नौकरी में अच्छे काम के बदौलत प्रगति करेंगे, जिससे आपका मनोबल और बढ़ेगा। राजनीति में कार्यरत लोगों के क्षेत्र का विस्तार होगा। व्यवसाय में लेन देन की कोई समस्या है तो वह भी हल होगी। आपको किसी नए काम में हाथ आजमाने का मौका मिलेगा, जिससे आपको पीछे नहीं हटना चाहिए, क्योंकि इससे आपको आर्थिक लाभ भी होगा। आज का दिन आप सभी के लिए बेहतरीन रहेगा। श्री गणेशाय नमः।